जी व्यूअर्स, आज हम आपको सिखाएंगे Fall lehenga cutting.
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं टीचर बाजी प्रो। जी जनाब, कैसे हैं आप लोग? सदा खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह ताला आपको हर बीमारी हर परेशानी से आज़ाद रखे और हमारे साथ रखे जी। अच्छा जी, आज मैं आपको बताऊंगी फॉल वाला lehenga, Fall वाला lehenga. अच्छा जी, ये है हमारे पास तकरीबन 3 गज क्रिंकल है जी, क्रिंकल कपड़ा है ये हमारे पास 3 गज क्रिंकल कपड़ा है। ये देखें डबल में है जी, आपको नजर आ रहा होगा डबल में है, ठीक है जी। एक ये वाला पल्ला और एक ये वाला पल्ला जी, हमने इसको डबल करके रखा हुआ है। तो अब मैं बताऊंगी आपको जी किस तरह इसको काटते हैं जनाब। तो इसको थोड़ा सा बिठाना मुश्किल होता है क्योंकि बारीक कपड़ा है, आपको पता है। ये कहलाता है फॉल वाला lehenga, ये है जनाब, ठीक है जी। बिठाना थोड़ा सा इसको आपको पहले बता दूं कि थोड़ा मुश्किल होता है। इसमें हल्की फुल्की कान भी है जी, हम इसकी कान निकाल देंगे बाद में, लेकिन यह है कि पहले नहीं निकालेंगे। ये हमारे पास कान वाला कपड़ा है जी, थोड़ा ज़्यादा है, तो हमने इसको क्या करना है कि कुटका लगा के हम इसको फाड़ देंगे जी। ये हमारा निकल गया जी, ठीक है जी। ये हमने कान हटा दी। उसके बाद हमने ले लेना है अपना कपड़ा डबल में, और डबल में हम आपको इसको बिछाना बताएंगे और कटिंग करना भी बताएंगे। इसके नीचे अस्तर भी लगना है जी व्यूअर्स। ये देखें कि ये 3 गज कपड़ा था क्रिंकल का, हमने इसको बिठा लिया है आपके सामने। ये देखें कि हमारी जो लेंथ है ना वो इस कपड़े में पूरी नहीं आ रही, क्योंकि बर वाला कपड़ा जो होता है ना उसका बनता है जी फाल वाला lehenga, लेकिन ये जो कस्टमर लेकर आई है ना इसका है कपड़े का बर कम, क्योंकि ये क्रिंकल का जो कोई म्यारी क्रिंकल नहीं लग रही मुझे, जिसकी वजह से जो है ना इसको इसमें आएगा जनाब जोड़। ये देखिए आपको नज़र आ रहा होगा कि ये हमारे पल्ले ये हैं और हमें इतना चाहिए, ठीक है जी, इतना हमें चाहिए जो हमने बैठाया हुआ है इसको, इतना हम जोड़ डाल के लेके जाएंगे। जो यहाँ से हमारा पीस निकलेगा उसको हम यहाँ डाल के इसकी चीज़ को हम कंप्लीट करेंगे जी। ये हमने रख लिया है समोसा टाइप में, और इसको रखना बड़ा मुश्किल है क्योंकि बिछाना बहुत मुश्किल होता है, तिरछा पल्ला चिन्हट नहीं आनी चाहिए बिल्कुल भी। अब हम इसका करेंगे ड्राफ्टिंग।
तो हमें चाहिए जनाब ये lehenga, फॉल वाला lehenga तकरीबन 38 पे तैयार चाहिए। तो ये देखें यहाँ से हम कमर लेंगे इनकी तकरीबन 18 इंच। ये देखें मैंने 9 पे निशान लगा रही हूँ, ये रहा, ठीक है जी, 9 इंच। तो यहाँ पे मैं इसको रख के ये देखें मैंने इसको निशान लगा लिया। उसके बाद हमने क्या करना है जनाब, इसको हमने लेना है यहाँ दरमियान से, दरमियान पर रख के तो ये हमने निशान लगाना है। ये देखें 37 आ रहा है हमारा, 37 आ रहा है। तो ऊपर हमने जो है साइड पे जिप लगा के ऊपर हमने तकरीबन 3 इंच की इसको डालनी है बेल्ट, तो हमारा ये 38 कंप्लीट हो जाएगा जी। नीचे हम इसके हल्का हल्की सी फाल लगा देंगे या कोई लेस वगैरह लगा के इसको हम कंप्लीट करेंगे जनाब। ये आ गया हमारा 37। तो हमने यानी कि जो इंची टेप है ना इसमें, इसके दरमियान में ना मोड़ नहीं आना चाहिए, जैसे बिल्कुल स्ट्रेट आनी चाहिए। देखें ये आ गया 37, ये आ गया 37, फिर इसको आगे करके रखेंगे। ये देखें 37। ऊपर वाले इंची टेप को आपने बिल्कुल ख्याल करना है कि आपके इसकी जो है ना जो बिल्कुल जो इंची टेप है ये बिल्कुल स्ट्रेट होके आए जी। ये आ गया 37 आपके सामने और ये आ गया जी 37 हमारा आपके सामने। ये हमने इसकी ड्राफ्टिंग कर ली जनाब। ये आ गया जी हमारा 37। ये देखें हमारी लाइन जो मैंने पहले लगाई है ब्लू कलर में, और ये देखें 37, ठीक है जी। 37 पे हमने सारे के सारे ये डॉट्स लगा लिए हैं जनाब। अब हम इसको कटिंग करेंगे और इसके नीचे लगेगा अस्तर। अस्तर हम अभी इसके साथ कटिंग नहीं करेंगे क्योंकि वो लॉन पीस में लेकर आई हैं, तो आपको पता है लॉन पीस में बर कपड़े का होता है कम, उसको जब जिस वक्त हम जोड़ डालेंगे तो तब इसके साथ हम इसको कवर करेंगे। इसी तरह वो भी शेप में कटेगा, लेकिन उसको जोड़ लगाने के बाद हम जो है इस पल्ले को उसके ऊपर रखेंगे तो उसको बराबर में हम कटिंग कर लेंगे। मेन चीज़ आपको हमने बता दी है, चाहे अस्तर वाला कपड़ा हो और चाहे हो शफून जारजट क्रिंकल हो, कुछ भी हो जी, ये बर में कपड़ा कम था जिसकी वजह से हमें ये जो है यहाँ पर इतने जोड़ डाल के लेके जाने पड़ेंगे और ये कपड़ा जो हमारा निकलेगा वो हम जोड़ में लेके जाएंगे, तो तब हमारा जाके ये फॉल वाला lehenga बनेगा जनाब। हमने साइड पे लगानी है इसको गुम जिप, गुम जिप लगा के जनाब तो हम इसको लगाएंगे बेल्ट। 14 इंच की हम इसको बेल्ट लगाएंगे हुकाइयों वाली, ठीक है जी। हुक में बनाएंगे हम इसको लहंगे को। ये देखें कि मैंने अब जो आपके सामने निशान लगाया है मैं इसी के ऊपर इसको कटिंग कर रही हूँ जी। ये मैंने इसको कटिंग कर लिया आपके सामने, ये आप देख रहे होंगे। बस ये है ना कि इस चीज़ को थोड़ा सा काटना थोड़ा सा मुश्किल होता है क्योंकि ऑलरेडी वैसे ही आपको पता है ना तिरछा कपड़ा काटना बहुत मुश्किल होता है जी। और ये हम काट भी रहे हैं lehenga, तो इसका बर है कम, लेकिन हमने गुजारा तो करना है ना जी। हम इसको यहाँ से कटिंग करके लेके जाएंगे, ये देखें, और जो कपड़ा हमारा निकलेगा हम उसको लाएंगे जोड़ में जी।
जो चीज़ आपके सामने निशान लगाती हूँ वही चीज़ कटिंग करूंगी जी। नीचे से आप इसको तार पिको भी करवा सकती हैं, नीचे लैस भी लग सकती है, जीरो की लैस भी लगा सकते हैं आप लोग इसके नीचे, और इसको कर सकते हैं तार पीको भी जनाब। ठीक है जी, तार पीको भी इसको आप कर सकते हैं और नीचे लैस भी लगा सकते हैं। ये हमारे पास जो अब कपड़ा बचा है जनाब, ये वाला कपड़ा, इसको हम लगाएंगे इस तरह का, हम जोड़ डाल लेंगे इसको इस तरह। जितना हमारे पास कपड़ा ये बच रहा है ये देखें, हम इसको इसके बराबर में रखेंगे जी। ये रहा बार हमारा और ये है हमारा जोड़, तो ये हम लगाएंगे इसको निशान। ये लगा लिया हमने निशान। निशान लगाने के बाद हम इसको ऊपर से भी निशान लगाएंगे जी, जो हमारा कपड़ा बीच में डलेगा। ये है हमारा जोड़, ये आ गया हमारे पास, और ये आ गया हमारा जोड़ जी, ये आ गया। ठीक है जी, ये आप समझ में आ गई होगी आपको कि मैं इसको किस तरह कटिंग कर रही हूँ। इस जोड़ को जब मैं इस जोड़ से मिलाऊंगी तो फिर मैं इसको कटिंग कर लूंगी अलग हटा के। ठीक है जी, ये देखें, क्योंकि जोड़ हर सूरत में आना था, क्योंकि इस कपड़े का भर नहीं है और हमने इसको बनाना है फॉल वाला lehenga और बनाना भी है किसी फंक्शन वालों का, तो वो कपड़ा तो लेकर आई है, लेकिन हमारे म्यार पे ये चीज़ नहीं है जी कपड़ा। लेकिन फिर भी क्या करें कि हमने कंप्रोमाइज़ करना पड़ता है, जैसा जो हो लेकर आएंगे कस्टमर, हमने उसके हिसाब से काम करना होता है। तो ये हमने निशान लगा लिया, ये हम काटेंगे जी। अब ये रहा पीस हमारे पास और ये हमने हटा दिया। ठीक है जी, आपके सामने मैंने ये चीज़ समेट दी है। निशान लगाने के बाद ये हटा दिया। उसके बाद हमने ये इसको जो पीस हमारा डलेगा वो हमने काटना है जनाब। ये रहा जनाब। ठीक है जी, ये हमने इसके अंदर डाल देना कटिंग करने के बाद। बस आपने भी थोड़ा इस तरह ख्याल करना है कि लहंगे को जो है तिरछा काटना थोड़ा सा मुश्किल होता है जी। और ये मैं आपके सामने इसको कटिंग करके लेके जा रही हूँ जी।
ये मैं ले आई हूँ और ये मैंने कटिंग करके हटा दिया जी, आपको नज़र आ रहा होगा। ये पीस हम जो है लहंगे के साइड पे डाल के इसको हम कवर करेंगे, एक जोड़ आ जाएगा हमारा, तो कोई मसला नहीं है, आने दें, क्या करें हम, अब हम भी मजबूर हैं जी। तो हमने ज़ाहिर बात है कस्टमर के हिसाब से lehenga बनाना होता है। तो ये मैं इसके अंदर फोल्ड कर दिया मैंने, और ये है हमारा कपड़ा। इसका हम बेल्ट वगैरह बनाएंगे, कॉटन में भी बनाएंगे, लॉन में भी बनाएंगे। ये जो है ये कपड़ा लेकर आए हैं वो लॉन पीस में, ये देखें हमारे पास लॉन पीस में कपड़ा है ये वाला, और ये वो तकरीबन लेकर आई हैं 5 गज। इसका भर नहीं है इतना ज़्यादा, तो हम इसको जोड़ लगा के इसके नीचे कवर करेंगे जी। और जिस वक्त ये कंप्लीट हो जाएगा हम इसको लगाएंगे गुम जिप और हुक, और छोटी हुकाइयाँ और बड़ी हुकाइयाँ सब लगा के आपको दिखाएंगे इसके साथ साथ। और अस्तर जो है जोड़ लगा के हम इसी शेप में कटिंग करेंगे जिस तरह ये lehenga हमने अभी काटा है जी। जोड़ लगाने के बाद जो है ना इसमें तो जोड़ पड़ गया, लेकिन यह है कि इसको हम जोड़ लगाने के बाद इसका अंदर का पूरा का पूरा कपड़ा हम देखेंगे, कोशिश करेंगे कि हमारा जोड़ के बगैर आ जाए तो ज़्यादा बेहतर है, हमें एक जोड़ में काम हो जाए हमारा तो ज़्यादा बेहतर है जी। ठीक है जी, अब आपको समझ में आ गया होगा कि फाल वाला lehenga किस तरह कटता है। आप मेरे चैनल पर जाएँ, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताइएगा कि आपको जो हमारा जो अभी मैंने फाल वाला lehenga कटवाया है वो आपको कैसा लगा जनाब। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।